आप सभी का स्वागत है EXAM Tak यूट्यूब चैनल में। जॉब अपडेट्स का एक नया वीडियो है एंड ये अगर आपका देश देश सेवा करने का जज्बा है एंड आप लोग Indian Airforce की वर्दी में आना चाहते हैं, वो भी as a officer, not soldier, officer, तो ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। AFCAT फर्स्ट 2022 वैकेंसी फरवरी में एग्जाम होगा, नोटिस जारी हो चुका है। क्या क्या एलिजिबिलिटी है, किस तरह से इसका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, क्या एग्जाम का पैटर्न रहने वाला है एंड किस तरह से आपकी डिग्री होनी चाहिए, क्या आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखना एंड देखने के बाद शेयर जरूर से करना, क्योंकि जॉब अलर्ट्स की वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा डीप रिसर्च करके ही मैं बनाता हूँ। ऐसे ही रोज़ कोई जो है छोटी मोटी जॉब अलर्ट्स का नहीं बनाता हूँ, इसलिए इस वीडियो को शेयर जरूर से कर देना सभी के साथ में। तो अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कंप्लीट डिटेल EXAM Tak की वेबसाइट पर मैंने पोस्ट लिख ली है, एयरफोर्स AFCAT वैकेंसी 2022, जल्दी करें आवेदन। एक दिसंबर को Notification रिलीज हो चुका है, सो आपको कंप्लीट डिटेल मिलेगी। अगर आपका भी सपना है देश सेवा करने का, भारतीय वायुसेना में बतौर अधिकारी के तौर पर जुड़ने का, तो आपको यहाँ पर कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पर इन इन पॉइंट्स पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। Vacancy details, important dates, application fees, age limit, educational qualification, selection process, training process and जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स होंगे वो भी मैं आपको दे दूंगा। लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट सवाल भी आप लोगों के ले लूँगा। AFCAT वैकेंसी 2022 की अगर बात की जाए, 317 पोस्ट है टोटल इस बार, ठीक है। तो 317 पदों पर इस बार की ये Notification निकला है। आपको पता होगा, चाहे CDS हो, NDA हो, AFCAT हो, इन सब में हर साल दो बार जो है वैकेंसी निकलती है। तो ये 2022 की फर्स्ट वैकेंसी है। सेकंड Notification आएगा इसका जून के आसपास में, तो वहाँ पर वो अलग Notification होगा, ठीक है। यहाँ पर अगर बात किया, फ्लाइंग ब्रांच होगी और ग्राउंड ड्यूटी में टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दो अलग अलग होंगे। तो क्या आर्ट्स वाले फॉर्म भर सकते हैं या ये सब, तो मैं आपको अभी इनके जवाब दे दूंगा। AFCAT first 2022 vacancy details की अगर बात की जाए तो AFCAT फर्स्ट 2022 इस एग्जाम का नाम होगा, क्योंकि हर साल दो बार होता है। इंडियन एयरफोर्स इसका एग्जाम करवाएगी, हालांकि सी डैक करवाती है एग्जाम, ठीक है। 317 पोस्ट है। एक दिसंबर 2021 से इसके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। फिर भी दोस्तों कुछ भी आपके मन में डाउट हो ना तो कमेंट जरूर से कर देना, मैं आपको रिप्लाई देने की जरूर से कोशिश करूंगा। 30 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है, तो एक महीने तक जो है आप लोग आराम से आवेदन कर पाएंगे। 12, 13, 14 फरवरी 2022 को एग्जाम होगा। ये अच्छी बात है। एसएससी, रेलवे जैसे एग्जाम्स में जाओगे वहाँ वहाँ पर आपको डेट का कोई रोल नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको पहले ही बता दिया कि 12, 13, 14 तीन दिनों में आपका किसी भी दिन जो है एग्जाम लेगी, एयरफोर्स लेगी, ऑनलाइन तरीके से लेगी, ठीक है। डिफेंस जॉब है एक तरह से एंड ये इसकी ऑफिशियल साइट है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। EXAM Tak की वेबसाइट पर आकर आप लोग इसको विजिट कर सकते हैं। एंड टेलीग्राम चैनल हमारा जरूर से ज्वाइन कर लेना, जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। अच्छा फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात और बताना भूल गया कि EXAM Tak वेबसाइट पर जो है बुक स्टोर अवेलेबल है। बुक स्टोर जैसे किसी भी वेबसाइट पर आप लोग जाएंगे EXAM Tak की, तो यहाँ पर आपको नीचे मिलेगा बुक्स। तो बुक्स पर आप लोग जब क्लिक करेंगे तो आपको जो है बहुत सारी एक अलग से ही बुक स्टोर देखने को मिलेगा।
तो जब आप बुक्स पर क्लिक करके यहाँ पर जब आप क्लिक करके EXAM TAK की वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी एग्जाम के लिए सर्च कर लेना है। यहाँ पर आपको बुक्स मिल जाएगी, अमेजॉन की है, बट बेस्ट बुक्स जो रिकमेंडेड है एंड जो चीप प्राइस पे जो आपको डिस्काउंटेड रेट पर मिलेगी वो यहाँ पर मिल जाएगी। साथ में हमने जो है बहुत सारी रिव्यूज़ भी लिखे रहे, तो ये जो लिखे हैं हमने रिव्यू, ये पर्सनली तौर पर इन बुक्स के बारे में डीप रिसर्च करके लिखा है, तो इनके बारे में आप लोग ज़रूर से पढ़ना एंड बुक यहीं से खरीदना है, ऑनलाइन कोई भी खरीदते हैं तो। अब वापस लौटते हैं हमारी डिटेल्स पर। एक दिसंबर से तीस दिसंबर तक आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। फरवरी में एग्जाम है और मार्च में इसका रिजल्ट आ जाता है अमूमन। जो भी अपडेट होगा वो हम लोग आपको टेलीग्राम पे शेयर करते रहेंगे, सो आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अच्छा, अब यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो ढाई सौ रुपये फीस है सभी के लिए, S T S C O B C यहाँ पर कुछ नहीं होता। ढाई सौ रुपये आपको जो है ऑनलाइन फॉर्म फीस भरनी है अगर आप लोग आवेदन करते हैं। हालांकि अगर आपके पास में एन सी सी या मेट्रियोलॉजी के लिए आप लोग आवेदन कर पाते हैं, मतलब अगर आप एन सी सी कैंडिडेट हैं या फिर आप लोग मेट्रियोलॉजी इसमें अलग से ही डिपार्टमेंट है, वहाँ पर अगर आप लोग आवेदन करते हैं तो आपको जो है कोई भी शुल्क देने की ज़रूरत नहीं रहेगी। बाकी सब आपको ऑफिशियल Notification में मिल जाएगा। एज लिमिट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, यहीं पर ज़्यादातर स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, तो अभी मैं आपको कन्फ्यूजन क्लियर कर लेता हूँ, पूरी की पूरी डिटेल दे दूंगा कि एज लिमिट आपको किस तरह से जो है ध्यान में रखनी है। अगर बात की जाए एज लिमिट की, सॉरी एज लिमिट की अगर बात की एक जनवरी दो हज़ार तेईस, पहले तो इसको ध्यान रखो क्योंकि इस दिन से आपकी स्टार्ट हो जाएगी training in the Indian Air Force. So एक जनवरी दो हज़ार तेईस के आधार पर आपकी मिनिमम तो बीस साल होनी चाहिए और मैक्सिमम चौबीस साल होनी चाहिए अगर आप लोग जा रहे हैं for the flying branch. Flying branch कहाँ पर होती है? जब आप लोग पायलट बनोगे Indian Airforce में। और यहाँ पर एग्जैक्ट मैं आपको डेट ऑफ बर्थ भी बता दूँ, दो जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे से एक जनवरी दो हज़ार तीन के बीच में अगर आपका जन्म हुआ है, आप लोग बे, अ, कोई भी बिना टेंशन लिए हुए इसके लिए आवेदन कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड ग्राउंड ड्यूटी जो है ना, वहाँ पर टेक्निकल है नॉन टेक्निकल दोनों आ जाएंगे, उनके लिए मैक्सिमम एज कितनी है, ट्वेंटी सिक्स है। तो दो जनवरी नाइनटीन नाइन्टी सेवन से एक जनवरी दो हज़ार तीन वाले सभी लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे बहुत ही आसानी से। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, अभी मैं आपको बता लेता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे फ्लाइंग ब्रांच, जिनको पायलट बनना Indian Airforce में, उनको ट्वेल्थ जो है ना पीसीएम के साथ मिनिमम सिक्सटी परसेंट अंकों के साथ होनी चाहिए। पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, रुको रुको आर्ट्स वाले भी रुको, उनको भी मैं बताऊंगा। लेकिन पीसीएम वाले अगर बात की जाए तो कक्षा बारहवीं में पीसीएम से न्यूनतम सिक्सटी परसेंट अंकों के साथ आपको क्वालिफाई करना चाहिए। और ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से हो, आपने कक्षा ट्वेल्थ तक तो पीसीएम कर लिया, उसके बाद चाहे आर्ट्स मतलब बीए हो, बीकॉम हो या फिर बीएससी बीटेक कुछ भी हो, वो आप लोग मिनिमम सिक्सटी परसेंट अंकों के साथ पास होने चाहिए, आपको ये जो है जॉब मिल जाएगी। फिर अगर नेक्स्ट बात किया, ग्राउंड ड्यूटी में भी दो प्रकार के होते हैं, एक टेक्निकल एक नॉन टेक्निकल। जो टेक्निकल है ना उनको भी ट्वेल्थ में पीसीएम के साथ सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और ग्रेजुएशन में भी सिक्सटी परसेंट। तो ये सेम बातें हो गई जो फ्लाइंग ब्रांच के लिए है। लेकिन ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल में यहाँ पर चेंजमेंट्स होते हैं। यहाँ पर क्या चेंजमेंट्स हैं? चेंजमेंट्स ये है कि कक्षा बारहवीं और ग्रेजुएशन में किसी भी विषय से, किसी भी विषय मतलब कि अगर आपने आर्ट्स ली हुई है कक्षा इलेवन ट्वेल्थ में और उसके बाद बीए किया हुआ है, आप लोग इसके लिए कोई भी बिना टेंशन लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि ये नॉन टेक्निकल है, जाहिर सी बात है। लेकिन कम मत समझ लेना इस पोस्ट को। एयरफोर्स में नॉन टेक्निकल ग्राउंड ड्यूटी के लिए जो पोस्ट पर जो ऑफिसर्स होते हैं वो आप लोग बनने वाले हैं। इसमें बहुत सारी विंग्स होती है, जैसे एजुकेशन विंग, ट्रेनिंग विंग, वहाँ पर आप लोग जाएंगे। तो ये भी अगर बात की जाए आप लोग सिक्सटी परसेंट अंकों के साथ क्वालिफाई होने चाहिए, यानी कि ट्वेल्थ में भी सिक्सटी परसेंट एंड ग्रेजुएशन में भी सिक्सटी परसेंट। फिर जो एनसीसी वाले हैं उनको एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होना चाहिए, बाकी ट्वेल्थ में उनके पास भी बीसीएम होना चाहिए, क्योंकि वो जाएंगे डायरेक्ट फ्लाइंग ब्रांच के लिए, और साथ में उनको ग्रेजुएशन भी सिक्सटी परसेंट से क्वालिफाई होना चाहिए। अब मेट्रोलॉजी की बात करें, साइंस के किसी भी stream, math, statistic, geography, computer application आदि में पीजी की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि यूजी के अलावा पीजी पोस्ट ग्रेजुएशन भी आपका होना चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ पर रिक्वायरमेंट्स हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ऑनलाइन एग्जाम होगा फरवरी में, मार्च में रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपको एसएसबी के कॉल लेटर्स आने शुरू हो जाएंगे। एसएसबी बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको पता होगा, ये एक ऐसा इंटरव्यू होता है ना जो अपने आप में इंटरव्यू नहीं है, आपका ओवरऑल सब कुछ पर्सनैलिटी टेस्ट है एक तरह से, जहाँ पर आपका फिजिकल, मेंटल सब तरीके से आपको जांचा जाएगा। ये होता है एसएसबी का इंटरव्यू। फिर उसके बाद होता है एसएसबी का मेडिकल, वो भी पाँच दिन का बहुत ही डिटेल मेडिकल होता है एसएसबी का मेडिकल। फिर आती है फाइनल मेरिट लिस्ट। हालांकि ये सब काम बहुत जल्दी हो जाएगा, अगले साल कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि जनवरी दो हज़ार तेईस से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट करनी है इन लोगों को, तो अक्टूबर तक आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। और जनवरी दो हज़ार तेईस में Indian air force academy Dundigal Hyderabad में इनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है सेवेंटी फोर वीक्स की। तो आपको बस इतनी ही डिटेल्स थी यहाँ पर। फिर भी कुछ डिटेल्स आपके मन में कुछ डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, EXAM TAK की वेबसाइट पर जाकर पढ़ लेना। एंड यहाँ पर आपको EXAM TAK की वेबसाइट पर जब आएंगे, ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, अगर आपने पहले कभी AFCAT का एग्जाम दिया हुआ है तो डायरेक्ट करना है लॉगिन, नहीं तो रजिस्टर कर लो सिंपली से, आपको जो है फिर ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। Notification डाउनलोड करना है, यहाँ पर आना और क्लिक here to notification पे क्लिक करना, आपको हो जाएगा। अगर आप लोग सोचना चाहते हैं कि एग्जाम कैसा होता है तो एक डेमो टेस्ट भी दे सकते हैं, ऑफिशियल है डेमो टेस्ट। फिर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, मोर अपडेट्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। एंड बुक आप लोग कोई भी एग्जाम के लिए खरीदो, यहाँ से ही खरीदना, EXAM TAK की वेबसाइट से। अच्छा, ये पोस्ट अब आपको कहाँ पर मिलेगी, गूगल पर जाकर EXAM TAK सर्च करना, वहाँ पर जाकर आपको सबसे ऊपर जो है पोस्ट में मिल जाएगी ये, ठीक है। तो यही था आज का वीडियो, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।